Hello everyone, welcome back to your own channel Scientia. जैसे कि आप लोग जानते हैं, हम हमारे चैनल पे साइंस की प्रिपरेशन करते हैं Competitive exams के लिए, वो PTET हो, CTET हो या फिर एनटीटी का एग्ज़ाम हो। अभी हमने एक न्यू सीरीज़ स्टार्ट की है, कल ही स्टार्ट की है, जो कि आपके Master cadre के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने फ़िज़िकल केमिस्ट्री की सीरीज़ स्टार्ट की है, आज उसी का लेक्चर टू है। अगर आपने लेक्चर वन नहीं देखा तो पहले उसको देख लीजिए, तभी आप क्या है लेक्चर टू को अच्छे से समझ पाएंगे। क्लियर? और अगर आप चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए सो that आपको डेली की अपडेट मिलती रहे। Let us continue. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है basic principles of chemistry part two. ये क्या है, हम टॉपिक स्टार्ट कर चुके हैं, पार्ट वन कर चुके हैं, जिसमें हमने काफ़ी सारे टॉपिक्स कवर कर लिए थे। आज हम पार्ट टू करेंगे, जिसमें हम मेनली लॉ ऑफ कॉम्बिनेशंस पढ़ेंगे, एटॉमिक मास के बारे में पढ़ेंगे, एटॉमिक मास यूनिट क्या होता है, एटॉमिक मास क्या है, कैसे हम फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है जी, लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन होता क्या है, ये जो टर्म है इसका मीनिंग क्या है। देखिए नेम से क्लियर है, कॉम्बिनेशन। कॉम्बिनेशन का मतलब क्या होता है, जब बहुत सारी चीज़ें आपस में कंबाइन हो जाएं। डिफाइन देखिए, the law of chemical combination describe the basic principles obey by interacting atoms and molecules. जब एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स आपस में इंटरेक्ट हो जाते हैं तो वो क्या एक प्रिंसिपल को फॉलो करते हैं, जिसको क्या बोलते हैं, लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशंस। जब वो कंबाइन हो जाते हैं, आपस में इंटरेक्ट हो जाते हैं, तो अलग-अलग वे से वो कंबाइन होते हैं, तो उनमें अलग-अलग इंटरेक्शंस होती हैं। ठीक है जी, अलग-अलग वे से सारा कुछ होता है, तो अलग-अलग उनमें मेथड लगते हैं। किसी में मास क्या है सेम हो जाता है, किसी में क्या है रेशो सेम हो जाती है। आगे हम इन्हें अच्छे से डिटेल में बात करेंगे। एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लीजिए कार्बन का एक एटम ऑक्सीजन के टू एटम से या ऑक्सीजन मॉलिक्यूल से रिएक्ट करते हैं, तो क्या फॉर्म हो जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड। ये तो आप सभी को पता ही है। अब कार्बन का मास कितना होता है, ट्वेल्व ग्राम। देखिए कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, सिक्स, तो मास कितना होता है, ट्वेल्व ग्राम। ऑक्सीजन के एक एटम का मास कितना होता है, सिक्सटीन ग्राम, और टू एटम्स का मास कितना होगा, थर्टी टू ग्राम। क्लियर है। अभी देखिए ट्वेल्व और थर्टी टू कितना बन गया? फोर्टी फोर ग्राम। रिएक्टेंट का मास कितना आ गया हमारे पास? फोर्टी फोर ग्राम। अब इधर प्रोडक्ट क्या बन रहा है? Carbon dioxide. कार्बन डाइऑक्साइड में देखिए कार्बन का मास कितना होता है? ट्वेल्व। ऑक्सीजन के दो एटम है तो टोटल कितना हो गया? थर्टी टू। इधर भी कितना बन गया? Forty four gram. Means reactant का मास और प्रोडक्ट का मास कितना हो गया? सेम। दैट मीन्स ये क्या है? लॉ फॉलो कर रहे हैं मास ऑफ कंजर्वेशन। ये तो मैंने ऐसे एग्जाम्पल दी कि ऐसे बहुत सारे लॉ को जब हम कंबाइन कर देते हैं, एटम एंड मॉलिक्यूल्स आपस में इंटरेक्ट करते हैं अलग-अलग वे से, उनको क्या कहा जाता है? Law of chemical combination. I hope आपको डेफिनेशन क्लियर हो चुकी होगी, समझ आ चुका होगा कि हम इसमें करने क्या वाले हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हमारे, देखिए लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन या फिर लॉ ऑफ कॉम्बिनेशन भी बोला जाता है। ये क्या है, केमिस्ट्री में जब एटम एंड मॉलिक्यूल्स कंबाइन होते हैं ना तो काफ़ी सारे लॉ फॉलो करते हैं। कौन कौन से लॉ हैं? ये रहे। First law, law of mass conservation. Second law, law of definite proportion. Third law, law of multiple proportion. Fourth, law of gaseous volume. Fifth, Avogadro law. Clear? तो ये फाइव लॉ हैं जो क्या है फॉलो करने के बाद क्या बनता है? लॉ ऑफ कॉम्बिनेशन या लॉ ऑफ केमिकल कॉम्पोजिशन। ठीक है जी, आई होप आपको समझ आ चुका है, क्लियर हो चुका है। अब इनके बारे में फाइव के फाइव के बारे में डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले law of, just a second, हाँ जी, law of mass conservation. Law of mass conservation होता क्या है देखिए, अकॉर्डिंग टू लॉ, इस लॉ में mass can neither be created nor be destroyed in a chemical और फिजिकल रिएक्शन। ना तो मास क्रिएट हो सकता है, मींस बढ़ सकता है, ना मास कम हो सकता है, मास उतना ही रहेगा, but it convert into one form to another, but एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में ईजिली कन्वर्ट कर सकता है। और ये जो लॉ है ना मास ऑफ कंजर्वेशन, ये न्यूक्लियर रिएक्शन में फॉलो नहीं करता, उसके अलावा एप्लीकेबल है सभी पे, बट न्यूक्लियर रिएक्शंस पे एप्लीकेबल नहीं है। क्लियर? अभी देखिए हम क्या है, जब भी कुछ करते हैं, दो रिएक्टेंट्स आपस में मिल जाते हैं ना, फिर क्या बन जाता है? प्रोडक्ट बनता है। ये तो सभी को पता है ना, जब दो रिएक्टेंट आपस में मिलते हैं तो एक प्रोडक्ट फॉर्म हो जाता है। अगर तो रिएक्टेंट कंप्लीटली कन्वर्ट हो जाए प्रोडक्ट में, मींस पूरी तरह कुछ भी ना बचे, तब क्या है, जो मास ऑफ रिएक्टेंट होगा वो मास ऑफ प्रोडक्ट क्या क्या होगा, इक्वल होगा। देखिए जितना इनका मास होगा मास ऑफ रिएक्टेंट वो किसके इक्वल हो जाएगा? मास ऑफ प्रोडक्ट के, मास ऑफ प्रोडक्ट के, कोई भी चेंज नहीं आएगा। जैसे example H two plus C L two tends to या प्रोडक्ट बन रहा है टू एच सी एल, ठीक है जी। अभी देखिए हाइड्रोजन का मास कितना होता है, वन एटम का कितना हो गया वन ग्राम, और टू एटम का कितना हो गया टू ग्राम। मैं यहाँ पे लिख देती हूँ hydrogen plus C L two क्या फॉर्म कर रहे हैं, two molecule of H C L, तो एच टू का कितना हो गया टू ग्राम। अभी क्लोरीन के टू मॉलिक्यूल्स का, सॉरी वन मॉलिक्यूल का और टू एटम का कितना मास होता है, नियर अबाउट सेवेंटी वन ग्राम। आपको एक तो एटॉमिक नंबर पता होने चाहिए सभी के और एटॉमिक मास। मास निकालना तो इजी है, बट आपको एटॉमिक नंबर याद होना चाहिए पीरियोडिक टेबल का, तभी आप क्या है ईजिली ऐसे एमसीक्यू सोल्व कर पाओगे। अभी देखिए इधर कितना मास बन गया रिएक्टेंट्स का सेवेंटी थ्री ग्राम, और प्रोडक्ट का देखिए टू बाहर, अंदर क्या है एच सी एल। हाइड्रोजन का कितना होता है, हाइड्रोजन का देखिए वन हमें पता ही है, और क्लोरीन का मास कितना होता है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, ये आपने लर्न करना है, मैंने पहले भी बताया है। तो देखिए अभी टू इधर क्या बन गया थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव, तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो कितना बन गया seventy three gram. That means जो रिएक्टेंट का मास है वो किसके इक्वल आ गया, प्रोडक्ट के मास के। समझ में आया? यही क्या है लॉ ऑफ मास कंजर्वेशन, कि जितना मास रिएक्टेंट का है उतना ही मास किसका है, प्रोडक्ट का। यही मैंने डेफिनेशन में बताया था, I hope आपको समझ आ चुका है। नेक्स्ट सेकंड एग्जांपल देखिए, वेट, अगर मैं बात करूं कि रिएक्टेंट प्रोडक्ट में चेंज हुआ है बट नॉट कंप्लीटली, कुछ ना कुछ क्या है लेफ्ट ओवर रह गया, कुछ ना कुछ सामान क्या है या कुछ ना कुछ सब्सटेंस क्या है बच चुका है, तब क्या करोगे आप, mass of reactant, mass of reactant equal होगा mass of product प्लस जो लेफ्ट ओवर है, जो बच चुका है। यहाँ तक क्लियर? एग्जाम्पल थी हमारी, चेक कर लेते हैं एक बार। C A C O through, C A C O three tends to क्या बना रहे हैं product? C A O plus carbon dioxide. देखिए सी ए सी ओ थ्री क्या प्रोडक्ट फॉर्म कर रहे हैं? Calcium oxide plus carbon dioxide. यहाँ तक क्लियर है? तो सी ए सी ओ थ्री इसका वेट आप कैलकुलेट भी कर सकते हो, हंड्रेड ग्राम है, ठीक है जी। तो कैल्शियम ऑक्साइड का वेट मास क्या आ गया? ट्वेंटी एट ग्राम। ये आप खुद भी कर सकते हो, प्लीज़ कैलकुलेट। तो कार्बन डाइऑक्साइड मान लीजिए आपने जब hundred gram C A C O three लिया तो ट्वेंटी टू ग्राम आपके पास क्या बन गया? कार्बन डाइऑक्साइड। तो इधर कितना आ गया आपके पास प्रोडक्ट? फिफ्टी ग्राम। ठीक है जी, समझ में आया। हंड्रेड ग्राम आपने रिएक्टेंट लिया और आपके पास प्रोडक्ट क्या बन रहा है? Fifty gram. That means कुछ ना कुछ आपके पास सब्सटेंस लेफ्ट ओवर है जो फिफ्टी ग्राम का है। लेफ्ट ओवर जो आपके पास बचा हुआ सब्सटेंस है वो कितने ग्राम का है? फिफ्टी ग्राम का। I hope यहाँ तक आपको समझ आ चुका है मैंने अभी क्या कंसेप्ट करवाया है कि अगर आपके पास रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहा है और उसके साथ कुछ ना कुछ क्या है बच जाता है, लेफ्ट ओवर रह जाता है, तो जब भी आप मास ऑफ रिएक्टेंट निकाल रहे हो किसके इक्वल होगा? मास ऑफ प्रोडक्ट प्लस जो लेफ्ट ओवर है, जो सब्सटेंस बच चुका है उसका मास भी अगर आप ऐड करोगे तभी रिएक्टेंट और प्रोडक्ट का मास क्या होगा? इक्वल होगा। क्लियर? नेक्स्ट बात करते हैं हमारे नेक्स्ट लॉ की। I hope आपको फर्स्ट लॉ क्लियर हो चुका है, कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। सेकंड लॉ कौन सा है हमारा? Law of definite proportion means ratio, या फिर आप क्या बोल सकते हो, लॉ ऑफ डेफिनाइट कॉम्पोजिशन भी बोल सकते हो। कॉम्पोजिशन भी नाम आ सकता है यहाँ पे, ठीक है जी। फर्स्ट लॉ में आपको मैं एक बात बताना भूल गई, ये लॉ दिया था लेवोसियर ने। मैं लिख देती हूँ ऊपर name, L A V O I S I E R, इन्होंने दिया था फर्स्ट लॉ। और जो हमारा सेकंड लॉ है लॉ ऑफ डेफिनाइट प्रपोर्शन, ये प्रोस्ट ने दिया था। इन्होंने क्या कहा था?
कि कोई भी कंपाउंड है वो हमेशा क्या है, सेम प्रपोर्शन कंटेन करेगा by weight. Means ratio of a compound by weight remain same. कहीं का भी हो वो, अगर वो कंपाउंड सेम है ना, कोई भी सोर्स से वो कंपाउंड ले लो, उसकी रेशो क्या होगी, हमेशा सेम होगी। प्रपोर्शन मीन्स रेशो। जैसे वाटर ले लिया, H two O, hydrogen plus oxygen से बना। हाइड्रोजन कितने हैं, टू, ठीक है जी। ऑक्सीजन का एक एटम सिक्सटीन के इक्वल होता है ना, मीन्स, अ, एटॉमिक नंबर कितना है, सिक्सटीन। तो हाइड्रोजन का वन होता है, बट टू मॉलिक्यूल है, टू एटम्स हैं, तो क्या बन गया, टू। तो इनकी रेशो क्या हुई, one ratio eight. That means कि जो हाइड्रोजन है, अगर मैं ग्राम में बात करूं तो वन ग्राम ऑफ हाइड्रोजन को हमेशा एट ग्राम ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ेगी वाटर बनाने के लिए। एट ग्राम ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ेगी क्या बनाने के लिए, वाटर बनाने के लिए। क्लियर? अब ये क्या है, किसी भी सोर्स से हम पानी ले सकते हैं, ठीक है जी। सोर्स अलग-अलग हो सकते हैं, आप अपने घर का लो, रिवर का लो या फिर लेक का लो, किसी भी जगह का आप पानी ले सकते हो। लेक का ले लो, रिवर का ले लो, साल्ट सी वाटर ले लो, साल्टी वाटर। बट जो रेशो होगी ना वाटर की, एच टू ओ की, वो हमेशा वन रेशो एट होगी ऑलवेज। क्योंकि जो क्या है, यही तो ला दिया था प्रोस्ट ने कि रेशो क्या होगी, उनके वेट के अकॉर्डिंग होगी, ठीक है जी। देखिए हाइड्रोजन का वेट कितना है, टू, ऑक्सीजन का वेट कितना है, सिक्सटीन, वन एटम है ना तो सिक्सटीन, ठीक है जी। तो इनका ओवरऑल रेशो क्या बन गई, वन रेशो एट, मीन्स एक ग्राम हाइड्रोजन को एट ग्राम ऑफ ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ेगी। क्लियर? आई होप आपको ये समझ आ चुका है सेकंड लॉ। नेक्स्ट बात करते हैं हमारे थर्ड लॉ की, law of multiple proportion. Law of multiple proportion देखिए क्या कहते हैं ये जो लॉ है, सबसे पहले ये बता दूं, ये डाल्टन ने दिया था, जॉन डाल्टन ने दिया था ये लॉ। इन्होंने कहा है अगर टू एलिमेंट कंबाइन करते हैं to form more than one compound, एक से ज़्यादा कंपाउंड बनाने के लिए जिनका मास क्या होगा different different of one element that combine with the fixed mass, किसके साथ कंबाइन हो रहा है, फिक्स्ड मास के साथ, of other element are in the simple ratio of small whole number.
देखिए क्या कहा है डेफिनेशन में, ये आपको एग्जाम्पल के साथ क्लियर होगा। मान लीजिए ए और बी आपस में रिएक्ट कर रहे हैं, ठीक है जी। ए क्या है जिसका मास क्या है फिक्स्ड, बट बी क्या है जिसका मास क्या है डिफरेंट। मान लीजिए एक बार एम वन है मास, एक बार एम टू है मास, मास क्या है डिफरेंट। देखिए जब क्या बना, ए बी बना, एक बार मास किसका होगा एम वन, एक बार मास क्या आया एम टू, दैट मीन्स अलग अलग मास आ रहा है ना, तो जो एम वन और एम टू की रेशो होगी वो सिंपल रेशो होगी, ठीक है जी। ये एप्लीकेबल नहीं है आइसोटॉप्स पे, एप्लीकेबल नहीं है, ये चीज़ एप्लीकेबल नहीं है आइसोटॉप्स पे। एग्जाम्पल लेते हैं, देखिए हाइड्रोजन को जब मैंने हाफ मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन से रिएक्ट करवाया तो क्या बन गया आपका H two O means water. इसमें क्या है टू ग्राम हाइड्रोजन है और सिक्सटीन ग्राम क्या है ऑक्सीजन, कितना बन गया एटीन ग्राम ऑफ वाटर। यहाँ तक क्लियर है। एक क्या लिया हमने एच टू ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कराया मीन्स वन मोल, क्या बन गया H two O two hydrogen peroxide. अब देखिए एच टू कितना है टू ग्राम, ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल थर्टी टू ग्राम, मास कितना आ गया थर्टी टू, तो ओवरऑल कितना आ गया मास थर्टी फोर ग्राम। यहाँ तक क्लियर है आई होप आपको। अब देखिए दोनों में सेम क्या रह रहा है, दोनों में सेम क्या है टू ग्राम, दोनों में सेम है रिएक्शंस में, दैट मीन्स ये क्या हो गया फिक्स्ड। मैंने अभी बताया था ना फिक्स्ड, एक क्या होगा फिक्स्ड वेट वाला, दूसरा क्या होगा डिफरेंट। यहाँ पे ऑक्सीजन क्या है डिफरेंट डिफरेंट अमाउंट में, तो इनकी जो रेशो आएगी जो डिफरेंट डिफरेंट अमाउंट में है, सिक्सटीन की किसके साथ थर्टी टू के साथ, क्या आई वन बाई टू, ये क्या होगी सिंपल रेशो होगी। आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हो चुका है। दूसरा वेरी कर रहा है, क्या था सिक्सटीन और थर्टी टू, दूसरा वेरी कर रहा है और एक क्या है फिक्स्ड है। जब ये कंबाइन हो गए तो आपका जो अलग-अलग मॉलिक्यूल बने, अलग-अलग कंपाउंड बने, एक वाटर बना और एक हाइड्रोजन परऑक्साइड बना, और जो उनकी रेशो आई वो सिंपल होल नंबर में रेशो आई, सिंपल रेशो आई। क्लियर? आई होप आपको ये भी समझ आ चुका है थर्ड लॉ, कोई भी डाउट नहीं रहा होगा।
आई होप आपका कंसेप्ट क्लियर हो रहा है। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप क्या है कमेंट करके ईजिली पूछ सकते हैं। ठीक है जी, आई होप आज आवाज़ भी मेरी ठीक होगी, और अभी भी अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप बता सकते हो। ठीक है जी, नेक्स्ट बात करते हैं हमारे नेक्स्ट लॉ की। नेक्स्ट लॉ देखिए, लॉ ऑफ गैसेस वॉल्यूम। देखिए ये लॉ क्या कहते हैं, ये लॉ सबसे पहले दिया किसने था? गे लॉस ने दिया था। गे ने इन्होंने दिया था लॉ। क्या कहा था इन्होंने? Under similar condition of pressure and temperature, means आप प्रेशर और टेम्परेचर को फिक्स कर दोगे। क्या कर दोगे? फिक्स कर दोगे। Whenever gases react together, जब गैसेस आपस में रिएक्ट करेंगी तो volume of reacting gases as well as product bear a simple whole number ratio. इनकी जो रेशो आएगी वो क्या आएगी? सिंपल रेशो आएगी। ठीक है जी, सबसे पहले बेसिकली समझते हैं। मान लीजिए मैंने वन मोल ऑफ ए लिया और थ्री मोल ऑफ किसके लिए? बी के। क्या फॉर्म कर रहे हैं प्रोडक्ट में? टू मोल ऑफ सी। इतना समझ में आया? तीनों गैसेस में है, तीनों गैसेस में है मान लीजिए। ठीक है, तो अब लॉ ऑफ गैसेस वॉल्यूम क्या कहते हैं? मान लीजिए ए का वॉल्यूम कितना है? वन वॉल्यूम है। क्यों वन है? क्योंकि यहाँ पे वन मोल ऑफ क्या है, वन मोल ऑफ पार्टिकल्स है। ठीक है जी, इसमें बी में कितने हैं? थ्री मोल्स ऑफ पार्टिकल्स, तो इसका वॉल्यूम कितना आ गया? थ्री वॉल्यूम। फॉर्म क्या कर रहे हैं? Two C, that means C के कितने मोल्स हैं? टू, तो क्या आ गया? इन सी का वॉल्यूम कितना आ गया? टू वॉल्यूम आ गया। यहाँ तक क्लियर? देखिए अभी आप बोलोगे कि रिएक्टेंट का वॉल्यूम तो फोर बन रहा है बट प्रोडक्ट का वॉल्यूम क्या बन रहा है? टू। बच्चा ये नेसेसरी नहीं है क्योंकि जो रिएक्टेंट का वॉल्यूम है वो प्रोडक्ट के वॉल्यूम के इक्वल हो, ये ज़रूरी नहीं है क्योंकि ऐसा कोई ला नहीं है, वॉल्यूम अलग-अलग हो सकता है। ठीक है जी, तो वॉल्यूम की यहाँ पे कोई भी ऐसी बात नहीं है कि वॉल्यूम सेम होना चाहिए, ज़रूरी नहीं है सेम हो, बट सेम हो भी सकता है। क्लियर? तो अब इनकी रेशो बताओ, ये क्या है? वन रेशो में मीन्स वन, वॉल्यूम वन है, इसका वॉल्यूम थ्री, इसका वॉल्यूम कितना है? टू। तो इसकी सिंपल रेशो क्या बनी? One ratio three ratio two. यही कहा था ना कि सिंपल होल नंबर में क्या बनेगी? रेशो। इसकी जो रेशो बनेगी ना तो वो फ्रैक्शन में बनेगी, मैं लिख देती हूँ, ना तो वो फ्रैक्शन में बनेगी ना ही डेसिमल्स में बनेगी कि वन पॉइंट समथिंग समथिंग ऐसे नहीं बनेगा, टू पॉइंट थ्री फोर फोर ऐसे नहीं बनेगा, सिंपल होल नंबर में रेशो बनेगी। क्लियर? अभी एक एग्जाम्पल सॉल्व करके देखते हैं, यहाँ पे दी भी हुई है, देखिए क्या एग्जाम्पल है। One volume of hydrogen, one volume of hydrogen combined with one volume of chlorine to produce two volume of HCl। ठीक है जी, देखिए सॉल्व करते हैं यहाँ पे। यस, क्या कहा हुआ है, वन मोल ऑफ हाइड्रोजन है मान लीजिए आपके पास, वन मोल ऑफ क्या है क्लोरीन, क्या फॉर्म कर रहे हैं two mole of HCl। Hydrogen का वॉल्यूम कितना होगा वन, क्लोरीन का वॉल्यूम भी वन, और एचसीएल का वॉल्यूम कितना हो गया टू। तो ये क्या हो गया वन वॉल्यूम है, that means ये वन लीटर में प्रेजेंट है, हम लीटर मिलीलीटर कुछ भी ले सकते हैं। क्लोरीन भी वन लीटर में प्रेजेंट है और एचसीएल कितना आ गया टू लीटर में प्रेजेंट है। तो इनकी जो रेशो आ गई वो क्या आ गई, सिंपल रेशो आ गई, one ratio one ratio two, ratio क्या आ गई आपकी simple whole number. Clear? I hope आपको ये समझ आ गया होगा और कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। ये ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे देखिए, अब आप बोलोगे कि मैम यहाँ पे तो सेम आ गई, यहाँ पे वन था वन था और प्रोडक्ट में टू बन गया, ये ज़रूरी नहीं है। ठीक है जी, रिएक्टेंट का वॉल्यूम और प्रोडक्ट का वॉल्यूम सेम हो भी सकता है और सेम नहीं भी हो सकता। ठीक है जी, ये ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे हो गया तो कोई बात नहीं, बट हमारा जो डेफिनेशन थी वो मेनली इसी पे बेस थी कि सिंपल होल नंबर में रेशो आ जाएगी। यहाँ पे एक बात ध्यान रखनी है कि आपका जो टेम्परेचर है और प्रेशर है वो फिक्स्ड रहेंगे, वो वेरी नहीं कर रहे, वो क्या होंगे, फिक्स्ड होंगे। मैंने यहाँ पे कुछ मेंशन नहीं किया, किया कि टेम्परेचर कितने पे है या प्रेशर कितने पे है। क्लियर? ये, ये बात याद रखनी है और ये इंपॉर्टेंट है टर्म, प्रेशर एंड टेम्परेचर क्या होंगे, सेम होंगे, वेरी नहीं करेंगे। क्लियर? I hope आपको यहाँ तक क्लियर हो चुकी हैं डेफिनेशंस। नेक्स्ट बात करते हैं हमारे लास्ट डेफिनेशन पे, लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन की लास्ट जो डेफिनेशन थी वो क्या थी, एवोगैड्रो लॉ। देखिए क्या कहते हैं एवोगैड्रो लॉ में, at same temperature and pressure, means यहाँ पर भी क्या है, टेम्परेचर एंड प्रेशर क्या है, सेम है। Volume, equal volume of all gases contain equal number of molecules, means gases का जितना वॉल्यूम होगा उतने ही नंबर ऑफ क्या होंगे, मॉलिक्यूल्स होंगे। ठीक है जी, आपने ये तो पढ़ा ही होगा, PV is equal to NRT पढ़ा हुआ है ना। तो वी इसमें क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है, एन के। वी क्या है आपका, वॉल्यूम, of gases, N क्या है? Number of molecules. अब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हटा के कोई ना कोई कांस्टेंट तो लगाते ही हैं, तो वी किसके इक्वल आ गया? के एन के। ठीक है जी। अब इसको अगर मैं एग्जांपल दूं, मान लीजिए ये आपके थ्री बैलून्स हैं, थ्री बैलून्स हैं। फर्स्ट में हाइड्रोजन है, सेकंड में नाइट्रोजन है, थर्ड में ऑक्सीजन गैस है। मान लीजिए तीनों क्या है, सेम वॉल्यूम कवर कर रहे हैं, सेम वॉल्यूम कवर कर रहे हैं। ठीक है जी। तो एवोगैड्रो लॉ ने कहा था कि अगर कोई भी सेम वॉल्यूम कंटेन करेगी गैसेस तो उनमें क्या होंगे, equal number of molecules. That means ये जो बैलून है ये equal number of molecules contain करती हैं, same number of molecules contain करते हैं ये जो आपके तीनों के तीनों बैलून्स हैं, क्योंकि इनका वॉल्यूम क्या है, सेम है। क्लियर? आई होप आपको समझ आ चुका है, कोई भी डाउट नहीं रहा होगा एवोगैड्रो लॉ में। क्लियर? नेक्स्ट बात करते हैं हमारे नेक्स्ट टर्म की, दैट इज एटॉमिसिटी। एटॉमिसिटी, देखिए एटॉमिसिटी का मीनिंग क्या है, number of present, sorry, number of atoms present in one molecule. एक मॉलिक्यूल में कितने नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट हैं उनको क्या कहा जाता है, एटॉमिसिटी। क्लियर? जैसे फॉर एग्जांपल ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को कैसे लिखते हो, ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल को ओ टू, कितने एटम्स हैं, टू, तो इसकी एटॉमिसिटी कितनी होगी, टू। क्या लिखोगे, टू एटम्स। नेक्स्ट क्या है, ओजोन। ओजोन का फॉर्मूला क्या आता है, ओ थ्री, तो ओ थ्री दैट मीन्स कितने एटम्स हैं, थ्री एटम्स। नियॉन एन ई लिखते हो ना, तो कितने हैं, वन, तो वन एटम है। नेक्स्ट क्या है, सल्फर। सल्फर को कैसे लिखते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं एस एट, तो सल्फर में कितने एटम होते हैं, एट एटम्स होते हैं। क्लियर? आई होप आपको समझ आ चुके हैं। अभी आपने क्या है कमेंट बॉक्स में बताना है हीलियम की एटॉमिसिटी कितनी है और कार्बन डाइऑक्साइड की एटॉमिसिटी कितनी है। ये आपका होमवर्क है, आपने कमेंट करके बताना है कि हीलियम और कार्बन डाइऑक्साइड की एटॉमिसिटी कितनी है। आई होप आपका यहाँ तक क्या है क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट बात करते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की, एटॉमिक मास यूनिट, आज हम क्या है नेक्स्ट भी टॉपिक कर रहे हैं, वो क्या है atomic mass unit. Atomic mass unit का क्या मतलब है? To calculate mass of any atom. किसी भी एटम का मास मेयर करने के लिए हम जिस यूनिट का यूज़ करते हैं उसको क्या बोलते हैं? एटॉमिक मास यूनिट। ठीक है जी। इन 1961, देखिए 1961 में कार्बन 12 को यूज़ किया गया था कि अदर कंपोनेंट का मास और वेट कैसे मेयर करें। सबसे पहले 1960 में इन्होंने सोचना स्टार्ट किया साइंटिस्ट ने कि ऐसा कौन सा एटम हो या मॉलिक्यूल हो जो अबंडेंट हो, मीन्स, uh, लेस अमाउंट में ना हो, ठीक है जी, जो रिएक्टिव ना तो बहुत ज़्यादा रिएक्टिव हो ना बहुत कम रिएक्टिव हो, ठीक है जी। इन्होंने क्या कहा, जो अबंडेंट अमाउंट में प्रेजेंट हो, ना तो लेस रिएक्टिव हो ना मोस्ट रिएक्टिव हो, ऐसा कोई एलिमेंट चाहिए जिसके लेस आइसोटॉप्स हों, लेस क्या हो, आइसोटॉप्स हों। तो जब इन चीज़ों के बारे में सोचना स्टार्ट किया तो उन्होंने 1961 में कौन सा एटम दिया फिर, कार्बन 12। उन्होंने बताया कि कार्बन 12 एक मेन कंपोनेंट है जिसको आप यूज़ कर सकते हो अदर कंपोनेंट का मास मेयर करने के लिए। ठीक है जी, क्लियर। मान लीजिए मास ऑफ, जैसे हम बोलते हैं ना वन के जी is equal to thousand gram, one K G is equal to thousand gram. Similarly अगर मैं बात करूं, similarly mass of carbon atom 12 का कितना होगा, ट्वेल्व ए एम यू। अभी मैंने बात की ना, अगर एक की बात करते हैं, अगर मैं एक की बात करूं, देखिए समझते हैं इसको अच्छे से, फिर यहाँ पे पहुंचेंगे। देखिए क्या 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 कहा हुआ है, atomic mass of carbon, atomic mass of carbon किसके इक्वल होता है, 12 ग्राम पर मोल। ठीक है, मोल के अकॉर्डिंग कितना होता है, 12 ग्राम, ये तो हम सभी को पता ही है। अभी कल मैंने आपको, अगर आपने कल वाला लेक्चर लगाया है तो उसमें क्या बताया था कि नंबर ऑफ मोल हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, नंबर ऑफ मोल्स किसके इक्वल होते हैं, given mass upon molecular mass. करवाया था ना ये मैंने कल आपको फॉर्मूला, अगर आपने वो लेक्चर अटेंड किया है, वो वीडियो देखी है, तो इसको शॉर्ट में कैसे लिख सकती हूँ मैं, N W by M means given mass को मैंने डब्ल्यू से रिप्रेजेंट किया और मॉलिक्यूलर को कैपिटल एम से किया है। यहाँ तक क्लियर। अभी नेक्स्ट देखिए, अगर मैं बोलूँ कि six point zero two two into ten raise to power twenty three atoms of carbon किसके इक्वल हो गए, ट्वेल्व ग्राम के। तो अगर मैंने वन का निकालना, वन एटम ऑफ कार्बन, वो कितना हो जाएगा, twelve by six point zero two two into ten raise power twenty three, जो हमारा क्या है, एवोगैड्रो नंबर, ये तो हमें पता ही है ना। तो इसको कैसे लिख सकते हो आप लोग, ट्वेल्व बाय एन ए। यहाँ तक क्लियर है। अभी देखिए हमने स्टार्टिंग में क्या किया था, पीछे लेके जाना पड़ेगा। Yes, mass of carbon atom किसके इक्वल होता है, ट्वेल्व ए एम यू, अभी मैंने प्रूफ किया, ठीक है जी। तो वन ए एम यू किसके बराबर आ गया, one by twelve mass of carbon twelve atom, means जो mass of carbon atom twelve atom की वैल्यू कितनी है, ट्वेल्व ए एम यू। अगर मैं इसको यहाँ पे पुट कर दूँ, यहाँ पे वैल्यू पुट कर दूँ तो क्या बन जाएगा, ट्वेल्व बाय एन ए। यहाँ तक क्लियर है, यही लिखा है अभी तो मैंने। और बाहर क्या था आपका, वन बाय ट्वेल्व, यही था ना। अभी फिर से मैं आपको दिखा देती हूँ, ध्यान से देख लीजिए क्या है, वन बाय ट्वेल्व बाहर की तरफ और ट्वेल्व बाय एन ए। देखिए यहाँ पे जब वैल्यू पुट की, one by twelve mass of carbon atom कितना लिख दिया हमने, ट्वेल्व बाय एन ए, क्योंकि हमने पीछे निकाला है, ठीक है जी। तो यहाँ पे पुट कर दिया, क्या बन गया आपका, यहाँ पे एक्चुअली नीचे की तरफ कर देते हैं थोड़ा सा, यहाँ पे क्या बन गया आपका, one by twelve, twelve by N A का मतलब क्या है आपका, Avogadro number six point zero two two into ten raise to power twenty three. यहाँ तक क्लियर। आप क्या लिख सकते हो इसको, one A M U means one atomic mass unit is equal to one by N A, Avogadro number के इक्वल आ गया। तो वन ए एम यू की आपको वैल्यू याद रखनी पड़ सकती है, one point six six into ten raise to power minus twenty four gram, या वैल्यू लर्न कर सकते हो। I hope आपको कंसेप्ट क्लियर हो चुका है। अगर ना समझ आए एक बार फिर से वीडियो देख लेना, ठीक है जी, तो आपको क्लियर हो जाएगा ईजिली।
नेक्स्ट बात करते हैं एटॉमिक मास की। अब एटॉमिक मास क्या होता है? It can be defined as number which indicate how many times mass of one atom of an element is heavier than sorry carbon 12 of mass of carbon atom. 1 by, यहाँ पे वेट मैं थोड़ा ठीक कर दूँ, 1 by carbon 12 of mass of carbon atom. ठीक है जी, कैसे लिख सकते हो आप लोग? अगर मैं फॉर्मूले में लिखना चाहूँ तो mass of atom by 1 by 12 mass of carbon atom. ठीक है जी, तो अभी 1 by 12 mass of carbon atom मैंने अभी बताया था किसके इक्वल होता है, 1 ए एम यू के, एटॉमिक मास यूनिट के ऊपर क्या आ जाएगा आपका मास ऑफ एटम। क्लियर? तो इस वे से आप क्या है एटॉमिक मास पता कर सकते हो किसी भी मॉलिक्यूल का। ठीक है जी, क्लियर? ईजली कैलकुलेट भी आप करके देख सकते हो। वैसे नॉर्मल अगर मैं बताऊं तो आप कैसे लिखते हो, रिप्रेजेंट कर, कैसे करते हो, जेड ए बाय एम। ठीक है, ऐसे इसको क्या है रिप्रेजेंट किया जाता है एटॉमिक नंबर को और मास नंबर को। I hope आपका यहाँ तक क्या है कंसेप्ट क्लियर हो चुका है, कोई भी डाउट नहीं रहा होगा अभी तक। नेक्स्ट बात करते हैं ग्राम एटॉमिक मास की। ग्राम एटॉमिक मास देखिए क्या होता है, नेम से ही क्लियर है। जब आप एटॉमिक मास को ग्राम्स में रिप्रेजेंट कर दो, यूनिट अब आपको मेंशन कर दी कि आपने ग्राम्स में रिप्रेजेंट करना है। It is the mass of 1 mole of element in gram. Main क्या है यहाँ पे ग्राम, यूनिट मेंशन दे दी आपको कि ग्राम में मेयर करना है। ठीक है जी, जैसे देखिए मास ऑफ 1 कार्बन की इन ग्राम में क्या होती है 12 A M U. 12 A M U का क्या लिख सकते हो, 12 by N A gram, means 12 by six point zero two two into ten raised power twenty three gram. यहाँ तक क्लियर? तो mass of N A carbon atoms का कितना आ गया, 12 by N A dot N A, means ये क्या आपका एवोगैड्रो नंबर है, वो वाला एन ए। तो एवोगैड्रो नंबर को ऐसे लिखते हैं, एन ए से एन ए कैंसिल, कितना आ गया 12 ग्राम। सिंपली अगर मैं मास ऑफ ऑक्सीजन का पूछूं इन ग्राम्स में मॉलिक्यूल के, ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल का ग्राम में पूछूं तो कितना आ गया? थर्टी टू ग्राम। अगर एक का पूछती तो सिक्सटीन ग्राम आ जाता। क्लियर? ये तो सिंपल सा था, आई होप आपको क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट बात करते हैं ग्राम मोलिक्यूलर मास की। ये भी बिल्कुल सिंपल है, नेम से ही क्लियर है आपको कि ग्राम मोलिक्यूलर मास मीन्स अब किसकी बात करेंगे हम, मॉलिक्यूल में। पीछे जो मैंने ऑक्सीजन का लिया, आप ऐसे करना सिंगल का ही ले लेना क्योंकि एटम की बात कर रहे हैं। हाँ जी, यहाँ पे आप ऑक्सीजन की ले लेना सिंपल, तो कितना आ जाएगा सिक्सटीन ग्राम, क्योंकि हम एटम की बात कर रहे हैं। एटॉमिक था ना, सॉरी मैंने गलती से मॉलिक्यूल ले लिया, एटम की बात कर रहे हैं। क्लियर? नेक्स्ट क्या है, ग्राम मोलिक्यूलर मास। तो मोलिक्यूलर में हम किसकी बात करेंगे, मॉलिक्यूल की। जब हम मास फाइंड आउट करते हैं वन मोल ऑफ मॉलिक्यूल्स की इन ग्राम, ग्राम में आप किसी भी मॉलिक्यूल का मास फाइंड आउट कर रहे हो तो उसको क्या बोलते हैं, ग्राम मॉलिक्यूलर मास। ठीक है जी, यहाँ पे एक बात और बता दूँ, वन मोल किसके इक्वल हो गया, वन ग्राम मॉलिक्यूल के। ये आपने याद रखना है कि वन मोल किसके इक्वल हो गया, वन ग्राम मॉलिक्यूल के, ऐसे लिख सकते हो आप। जैसे gram molecular mass of one molecule of oxygen, ठीक है जी, ऑक्सीजन का आप क्या ले लिया, मॉलिक्यूल कितना होता है थर्टी टू ग्राम, क्योंकि एक का सिक्सटीन है तो टू का थर्टी टू ग्राम। तो कैसे लिख सकते हो, mass of one gram of oxygen, या फिर आप क्या लिख सकते हो, mass of one mole of oxygen. ठीक है जी, क्लियर। इसी के साथ आप क्या है और भी किसी का भी ले सकते हो, जैसे अगर मैं बात करूं कार्बन की, कार्बन के टू ले लिए या फिर नाइट्रोजन के ले लिए, एन टू ले लेते हैं, तो नाइट्रोजन के टू, एक का कितना होता है नियर अबाउट फोर्टीन ग्राम, तो टू का क्या हो गया नाइट्रोजन मॉलिक्यूल का twenty eight gram. I hope clear. अगर मैं ले लूँ अब सी एल टू ले लूँ, दैट मीन्स टू मॉलिक्यूल, ठीक है, क्लोरीन ले लूँ तो टू इंटू वन का कितना होता है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, कितना आ गया आपके पास सेवेंटी वन, ठीक है जी, ए एम यू या seventy one gram. Clear, I hope आपको समझ आ चुका है।
कि हम क्या है, जब हम क्या है ग्राम मोलिक्यूलर की बात कर रहे हैं तो आप मोलिक्यूल का जो वेट निकालोगे, मास निकालोगे, वो क्या होगा, ग्राम में होगा, बट मोलिक्यूल का होगा। यहाँ पे क्लोरीन ले लिया, नाइट्रोजन ले लिया, ठीक है जी। सिमिलरली हमने ऑक्सीजन की बात की थी मोलिक्यूल की, तो आप कैसे लिख सकते हो, gram molecular mass of one mole of chlorine की लिख लो, तो कितना आ गया सेवेंटी वन ग्राम। अगर अगर मैं किसी और का भी लिखना चाहूँ, हाइड्रोजन का लिख सकते हो आप, किसी का भी निकाल सकते हो ईजिली। आई होप यहाँ तक आपको कंसेप्ट्स क्लियर हो चुके हैं, कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है या कोई भी प्रॉब्लम है वीडियो के रिगार्डिंग तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, ठीक है जी। Thank you so much everyone, sorry, thank you so much everyone. Please like the video, subscribe the channel और जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और फीडबैक प्लीज़ ज़रूर दीजिए सो that मुझे भी पता चले कि आपको अच्छे से समझ आ रहा है, कोई डाउट नहीं है या कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। प्लीज़ ज़रूर बताइएगा और मुझे भी मोटिवेट मिलती है अगर आप लाइक करते हो, कमेंट करते हो कि मैं डेली वीडियोस बनाऊँ आपके लिए। Thank you so much.